प्रिवेस वीडियो लिख चेने यंदे प्री प्रोसेसर सुम छे आपड़े जोई सुम वर्क करे चे प्री प्रोसेसर तमारो जे सोर्स कोड छे एस सोर्स कोड उपर के एक प्रोसेस करे चे क्या रहे चो तमारो सोर्स कोड छे कंपाईलर पास से पहुँचे पिल्ला एन आउपर के एक प्रोसेस करवानू वर्क करेचे प्री प्रोसेस है अलग-लग डायरेक्टिव जो है सैन, इंक्लूड इफ, एंड इफ आवा अलग-लग अपडे डायरेक्टिव शागर जोही है ता अमा थी फरस्ट वन जे छे include चे आपड़ा syllabus नी अंदर छे अने चेने आपड़े brief मा समझवानों छे आपड़े day-to-day life नी अंदर च्यारे पाण सी लेंगवेद नो प्रोग्राम कार सो त्यारे आपड़े आ डायरेक्टिव नी requirement रहे से चो ये के विरी ते वर्क करे चे आजे has sign and include चे ए यूज करवा माटे very first of all तमारे ए जानवु जरूरी चे के header file सो चे केंके include नी syntax नी अंदर तमारे header file नी requirement रहे से तो जोई ये आजे header file चे एस सो चे some functions are returned by users सो किये चे अमुक एवा function होई चे के जे user द्वारा लखेला होई चे function एटले सू function एटले एक टाइप नो program नो block के जे मनी अंदर कोई पन user है program ना अलग-अलग operation परफूम करेला आसे अलग-अलग variable declare करेला आसे आओ एक function नो block चे आ function नो जे name चे ये चो user declare कर से तो येमने user defined function के वासे यहां कीदेलू चे some functions are written by user एले के अमुक function एवा होई चे के जे user लखेला होई चे and many other study ना c library अने घणा बदा एवा function होई चे के जे c language जेर डेवलप करवा माई वू त्यारे एमनी लाइबरेरी नी अंदर यूज करवा माई वा था आवा function ने तम्हे built-in function कही सको चो अने आवा जे function छे एमनी पोता नी syntax वेचा syntax नी अंदर तम्हे कोई पन चातनू change करी शक्सो नहीं आवा function ना name नी अंदर पन तम्हे कोई पन चातनू change करी सकता नथी library functions are grouped category wise and stored in different files known as header files आज जे c library छे एमनी अंदर जे functions छे मिनसके जे built-in function छे एक group मा आसे category wise जेना अलगलग group पाड़ेला से for example कोई data print करावा छे तो print कराव माटे ना बदा function असे कोई data ओपर condition चेक करावे छे तो condition चेक कराव माटे ना बदा function असे कोई date and time ने related काई data पास आउट करवा छे तावा टाय में date and time ने related बदा function असे तिके पाची कोई string ने related तमारे data जोई ये छे तो string ने related बदा function असे आरी ते अलगलग functions नो group बनावे लुआ से आज जे group छे एने एक file नी अंदर store करेला से अलगलग file नी अंदर अलगलग group ने store करवा माई बाह से आज जे file छे ए header file के वाई छे आपड़े header file काई शक्ये छे if we want to access the functions stored in the library it is necessary to tell the compiler about the file to be accessed सुखे छे जो तमारे functions use करवा छे लाइबरेडी नी अंदर जे functions छे ये जो तमारे use करवा छे तावा टाइम में पहला तमारे compiler ने के उपड़ से compiler ने inform करवा पड़ से के मारे आज ये library छे ये माथी आप function छे जो ये छे के use करवा छे तावा टाइम में तमारे सू करवा पड़ से के preprocessors नो use करवा पड़ से अलग-अलग directives नो use करवा पड़ से छो ये syntax of preprocessor is as follow तमें जो include directive नो use करवा छो तो ये के वी रीते करी सक्सों ये syntax ये आपे ली छे has sign include and greater than less than sign नी वच्चे file name आजे file छे कई असे ये तमारी header file असे बराबर आ header file नी अंदर तमारा built-in function असे तमारे प्रोग्राम नी अंदर जो कोई built-in function use करवा छे तो तमार सू करवा पड़ से header file नो name अई आपसो तो ज तमें ये built-in function ने use करी शको छो आरी ते include डायरेक्टिव छे जैने आपणे प्री प्रोसेसर पाण कई शक्ये छिये ए वर्क करे छे